Hello everyone, welcome to Engineers Adda guys. I hope you all are good. Myself Rajat Singh और आप सभी का इंजीनियर्स अड्डा के इस प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। वेलकम अनिकेत, पुष्पा, लोपामुद्रा, सभी लोगों का वेलकम है। जितने भी लोग जुड़ चुके हैं फटाफट सभी लोग जुड़ जाओ गाइज। उसके बाद सेशन को स्टार्ट करते हैं आज के सेशन मज़ेदार तरीके से। अनिकेत पूछे सर अगर हम हिंदी में इंटरव्यू दें तो क्या टेक्निकल वर्ड इंग्लिश में बोल सकते हैं? बिल्कुल बोल सकते हैं, कोई इशू नहीं। इस भी एग्जामिनेशन में इंटरव्यू होते होंगे, वैसे SSC JE में फिलहाल इंटरव्यू नहीं होता, ठीक है। Good evening, good evening, good evening सभी को गुड इवनिंग भाई। सभी लोग फटाफट आ जाओ, सेशन में जुड़ जाओ। Nitesh, Aditya, Krishna, Tarun, Dasharath, good evening, good evening बेटा। तो गाइज आज का सेशन जो है हमारा पार्ट सेवन है, जो हम लोग एमसीक्यू सीरीज कर रहे हैं for SSC JE, MP sub engineer and other JE examination, A examination, जिसके लिए हम लोग डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करते हैं एट थर्टी पी एम पे। तो गाइज फटाफट सभी लोग आ जाइए। और गाइज आप लोगों ने आज वीडियो पे एक ट्रेलर भी देखा होगा और कैसा लगा आपको ज़रूर बताना आप लोग कमेंट सेक्शन, ठीक है। सेशन को स्टार्ट करते हैं गाइज, है ना। और आज का थोड़ा सेशन ना क्रिस्प रखेंगे, थोड़ा शॉर्ट रखेंगे, क्योंकि अभी फ़िलहाल कुछ अर्जेंट वर्क भी है, मुझे जाना भी है एक जगह, तो दैट इज़ वाई मैं बोल रहा हूँ कि आज का सेशन थोड़ा सा छोटा रखेंगे रोज़ की अपेक्षा। रोज़ हम लोग तीस क्वेश्चन करते थे, आज बीस क्वेश्चन ही करेंगे, थोड़ा सा फास्ट करेंगे, है ना, ट्रेन है मेरी। तो गाइज सबसे पहले आप सभी को बता दूं कि रोज़ की तरह हम लोग जो सेशन करते हैं उसको स्टार्ट करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट टाइमिंग्स जो इस चैनल पे आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं, प्रॉपर समय, जिस समय पे आप अपनी जो क्लासेस चाहिए वो देख सकते हैं। आपको इसलिए इन्फॉर्म करता हूँ डेली बेसिस पे कि कोई भी नया स्टूडेंट हो जिसको पता ना हो टाइमिंग के बारे में, वो पता चल जाए और उस समय पे जाके अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए करंट अफेयर्स की क्लासेस यहाँ पे कीर्ति मैम की है सुबह में आठ बजे से। उसके बाद नौ बजे से आपकी रीजनिंग की क्लासेस चलती हैं, जिसकी रीजनिंग की प्रैक्टिस करनी है रीजनिंग कर सकते हैं प्रैक्टिस। डीडीए जेई में इंग्लिश आती है, उसके लिए ग्यारह बजे से क्लासेस चलती है अक्षिता मैम की, फिर कीर्ति मैम की क्लासेस हैं, ठीक है। उसके बाद मैथ्स की फिर से क्लासेस हैं अभिषेक कौशिक सर की, और तीन बजे से देखो साइंस की क्लासेस हैं सोनिया मैम की, और चार बजे से फोर पी एम पे जो है मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए क्लासेस हैं। पाँच बजे से जो है रेलवे के लिए, रेलवे इंजीनियरिंग अभी एंड हाईवे के क्वेश्चंस करा रहे हैं sir Pramod sir, SSC JE civil के लिए। उसके बाद फिर इलेक्ट्रिकल के लिए छः बजे से अविनेश सर की क्लासेस होती हैं। इसी तरीके से सात बजे Som and FM Rahul sir पढ़ाते हैं आपको, आर के सर, जिसमें आपको सिविल मैकेनिकल दोनों को कंबाइंड पढ़ाते हैं। और फिर एम पी पी ई बी के लिए मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए स्पेशली शिवम सर क्लासेस ले रहे हैं आठ बजे से, जो अभी लाइव हैं, ठीक है। और साढ़े आठ से ये मेरी क्लास स्टार्ट होती है डेली बेसिस पे।
ठीक है, अभी आपको पता चल जाएगा, आप लोग को बहुत जल्दी पता चल जाएगा कि मैं कहाँ जा रहा हूँ और कहाँ से, उसके बाद वहाँ से लाइव भी आऊँगा। ठीक है, तो गाइज़ यहाँ पे स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आई थिंक आ चुके हैं लोग, जितने लोग जुड़ने थे धीरे धीरे और बढ़ जाएंगे, ऑब्वियस सी बात है। तो आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगेन बोल रहा हूँ, जिनको भी कोई भी पेड क्लासेज लेना है, ज्वाइन करना है, सिविल इंजीनियर हैं तो डेफिनेटली आप लोग मेरा कोड यूज़ करके ज्वाइन कर सकते हो, सिविल इंजीनियरिंग की अपनी सारी क्लासेज ले सकते हो मिनिमम प्राइस में, डिस्काउंटेड प्राइस में। स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। सेशन में आपको आज बीस ही क्वेश्चन दिखेंगे, थोड़ा सा कम है क्वेश्चंस, कम किया मैंने आज के सेशन के लिए, पर्टिकुलर सेशन के लिए आपको स्टार्टिंग में ही बताया, लेकिन हाँ पैटर्न वही बिल्कुल सेम, एक नंबर एक क्वेश्चंस के लिए, minus point two five marks for incorrect question, इस तरीके के आपको अपनी मार्किंग इवेल्युएट करनी है। ठीक है, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, फर्स्ट क्वेश्चन, जल्दी से जल्दी जवाब देंगे, फटाफट क्वेश्चंस को देखना है, पढ़ना है और उसके बाद क्विक रिस्पॉन्स करना है गाइज। जैसे ही आपके माइंड में आंसर स्ट्राइक करे तुरंत आपको आंसर देना है। गुड इवनिंग विजय, नीरज, आदित्य, चलिए फटाफट जवाब दीजिए। यहाँ पे वेल्डेबिलिटी, वेल्डेबिलिटी लिखा हुआ है, weldability of steel is enhanced by alloying it with. अब स्टील की वेल्डेबिलिटी उसको कितनी आसानी से हम वेल्ड कर सकते हैं, ये कैसे इंक्रीज होगी? By alloying it with carbon, carbon enhance कर देंगे, इंक्रीज कर देंगे, सल्फर, क्रोम या निकल। जल्दी से बता दीजिए, फटाफट इसका आंसर कीजिए, सोच समझ के आंसर करना। कार्बन बढ़ाने से बहुत सारे लोग बोल रहे हैं, स्ट्रेंथ नहीं पूछा है, वेल्डेबिलिटी पूछा है बेटा। यहाँ पे क्वेश्चंस को पढ़ा करो, कभी भी कोई भी आंसर देने से पहले ना एक बार सोचा करो। कार्बन वेल्डिंग में मदद करता है क्या हमारी? कब पढ़ लिया आपने ऐसा? कार्बन हमारी वेल्डिंग में मदद करता है ऐसा कब पढ़ लिया? यहाँ पे वेल्डेबिलिटी लिखा हुआ है, ना कि स्ट्रेंथ। थोड़ा सा सोचोगे आंसर आपको पता चल जाएगा। फटाफट बताइएगा इस जल्दी से जल्दी, सभी लोग बताइए, फटाफट रिस्पॉन्स कीजिए। Weldability of steel is enhanced by alloying it. बहुत सारे बच्चों का यहाँ पे डी आंसर भी आ रहा है, निखिल भी आंसर कर रहे हैं, निखिल भी आंसर कर रहे हैं, बिल्कुल सही, बिल्कुल वेरी गुड।
लेकिन देखो यहाँ पे मैं बताऊं वेल्डेबिलिटी का करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, बी ऑप्शन होगा, सल्फर, ठीक है। B option is absolutely correct. जो ऑप्शंस दिए हुए हैं ना उसमें से चूज करना है, और इनहेंस बाई किससे सबसे ज़्यादा इनहेंस होता है। देखो मैग्नीज भी यूज़ करते हैं हम लोग, निकल भी यूज़ करते हैं, लेकिन सल्फर के अगर कंटेंट को अलाउ करेंगे ज़्यादा तो वेल्डेबिलिटी बढ़ जाती है सल्फर के रिस्पेक्ट में। बिल्कुल बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। SSC JE में हाइट मांगता है क्या, प्लीज़ बता दो। नहीं भाई, SSC JE में हाइट वगैरह ऐसा नहीं, वो डिपार्टमेंट का क्राइटेरिया होता है। SSC JE कुछ नहीं मांगता है, जो उससे डिपार्टमेंट मिलते हैं ना, M E S B R O, वहाँ पे क्राइटेरिया होता है, अलग अलग मेडिकल स्टैंडर्ड्स होते हैं, तो वो आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। अगला देखिए, बड़ा ही सिंपल सा साधारण सा प्रश्न आपके सामने दिखाई दे रहा है। चैनल सेक्शन, एक सी सेक्शन चैनल सेक्शन है, चैनल सेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन में पूछा गया है इसको एक बार पढ़ते हैं। Channel section has two web one flange. अब देखो यार, ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन हुआ कि नहीं। ये क्वेश्चन अगर आपके एग्जामिनेशन में आया तो इसको आप छोड़ोगे या करोगे, बताओ जल्दी। और करोगे तो कितनी जल्दी फास्ट करोगे। अभी देखो गलत आंसर नहीं होना चाहिए यहाँ पे, यहाँ पे इसका आंसर गलत नहीं होना चाहिए। चैनल सेक्शन पूछा है यार, इसमें तो आप गलत कर ही नहीं सकते हो, मैं उम्मीद यही करके चल रहा हूँ। देखो लेकिन देखो अभी प्रशांत ने, प्रशांत लोखंडे ने सी आंसर दिया है। सी कहाँ से होगा भाई? यहाँ पे चैनल सेक्शन इस तरीके का होता है। अब इसमें कितने वेब है, कितने फ्लेंज है? ये दो फ्लेंज हैं, ये फ्लेंज और ये फ्लेंज, और एक वेब है, एक वेब, तो one web and two flanges. B option is absolutely correct. जिन बच्चों ने बी दिया है बिल्कुल करेक्ट है गाइज। और फटाफट चलते हैं तीसरे क्वेश्चन पे। और सेशंस को जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया ना गाइज, एक बार थम्स अप कर दो यार, सेशन को लाइक जरूर कर दो, जितने भी मेरे भाई अभी लाइव हैं फिलहाल में। फटाफट बताइए क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर, जितने भी बच्चे अभी देख रहे हैं। Rolled steel tubes are referred by their, rolled steel section होते हैं ना, उसी में ट्यूबुलर सेक्शन जो होते हैं ट्यूब के फॉर्म में होते हैं, उसमें इनर डाया होगी एक, आउटर डाया भी होगी, राइट। अब इनर डाया के रिस्पेक्ट में उसको रिफर किया जाता है या फिर आउटर डाया के रिस्पेक्ट में उसको दर्शाया जाता है, जल्दी से बताना है कौन सा डायामीटर उसको रिप्रेजेंट किया जाता है, आउटर डायामीटर, इनर, एवरेज या आउटर रेडियस। डायामीटर, रेडियस कुछ भी बोल सकते हो। हालांकि यहाँ पे बताइए जल्दी फटाफट विच वन इज करेक्ट. यहाँ पे ना ऑप्शंस जो कंफ्यूजिंग ऑप्शन है उसको तो एलिमिनेट कर सकते हो मेरे भाई आप लोग। देखो इसमें ऑप्शंस इस तरीके से सेट कर दिए, क्या इसमें और इसमें कोई डिफरेंस है क्या? ये आउटर डायामीटर आउटर रेडियस में कोई डिफरेंस है क्या? ऑब्वियस सी बात है ये दोनों होगा ही नहीं, अगर ये दोनों ही दिख गया तब तो कंफर्म होगा ना। आउटर डायामीटर बोलो आउटर रेडियस बोलो, बात एक ही है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। इसका आंसर क्या होगा? इनर डायामीटर। इनर डायामीटर से रिप्रेजेंट करते हैं इसको। B option is absolutely correct, represented by inner diameter. Diameter जो अंदर का होता है उससे रिप्रेजेंट किया जाता है, बिल्कुल बी ऑप्शन इज करेक्ट. अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे, चौथे प्रश्न पे आते हैं। चौथे प्रश्न का आंसर कीजिए।
टाइगर बोल रहे हैं कि सर SSC JE clear हो गया, एमईएस वालों ने अगर हाइट में रिजेक्ट कर दिया, कितनी हाइट है तुम्हारी ये तो बता दो पहले, और ऐसे रिजेक्ट नहीं हो जाओगे, एमईएस में रिजेक्ट हो जाओगे, किसी एक डिपार्टमेंट में नहीं प्रेफरेंस मिलेगी, दूसरे डिपार्टमेंट जो सेकंड प्रेफरेंस होगा वो मिल जाएगा आपको, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराओगे, अपना सारा मेजरमेंट दोगे, आपका फिजिकल होगा, मतलब मेडिकल होगा, उसके बाद आप उस क्राइटेरिया पे खरे उतरोगे तो डेफिनेटली आपको डिपार्टमेंट जो मिलने वाला होगा वो मिल जाएगा। सर कल आज आपका एनर्जी फुल, सर कल से आज आपकी एनर्जी फुल। फटाफट बताओ guys, maximum width of steel plate manufactured are, maximum width, maximum width of steel plates manufactured are. अब मैक्सिमम विड्थ स्टील प्लेट की मैक्सिमम विड्थ जो कि मैन्युफैक्चर किए जाते हैं उसकी मैक्सिमम विड्थ पूछ लिया गया, 1 मीटर, 1.5 मीटर, मीटर में है गाइस याद रखना यहाँ पे, फटाफट बताएंगे, 2 मीटर एंड 2.5 मीटर। चौथे क्वेश्चन का आंसर करना है आप लोग को। मैक्सिमम विड्थ जो मैन्युफैक्चरिंग की जाती है, डी ऑप्शन बहुत सारे लोग बोल रहे हैं, प्रियांशु, पुष्पा, ठीक है, डी ऑप्शन। सौरभ ने बोला है 1.5। यहाँ पे जल्दी से जल्दी बताइए आप लोग कितनी होगी maximum width, maximum width of steel plate, फटाफट बताना है सभी को, सभी को पार्टिसिपेट भी करना है यार, ऐसा नहीं करना है कि मतलब एक दो लोग कर रहे हैं participate. Maximum width of steel plate manufactured are, B B D D D D. देखो यार जो मैन्युफैक्चर्ड होते हैं ना, जो मैन्युफैक्चर किए जाते हैं यहाँ पे स्टील प्लेट, उनमें देखो कंफ्यूज नहीं होना है आपको, 2.5 मीटर याद रखना है, 2.5 मीटर की भी मैन्युफैक्चरिंग अभी हो रही है, ठीक है। अभय त्रिपाठी बोल रहे हैं sir please suggest me what, पूछिए क्वेश्चन तो पूछिए। दैट इज नॉट 1.5। अब 2.5 आंसर याद कर लेना, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा गया एग्जामिनेशन में, दैट इज 2.5, 1.5 जिन्होंने याद किया अपने दिमाग से निकाल के 2.5 याद कर लेना। I S eight hundred सात दो हज़ार सात recommends the use of dash connection as far as possible. I S 800 कौन से कनेक्शन को रिकमेंड करता है यूज करने के लिए जब तक पॉसिबल हो, जहां तक पॉसिबल हो पाए। बोला था अनिकेत, आपके सवाल का जवाब सबसे पहले ही देख दे दिया था मैंने, इस वीडियो को स्टार्टिंग में देखना, वहां दे दिया था। बिल्कुल कर सकते हो, यूज कर सकते हो इंग्लिश के वर्ड, कोई इशू नहीं है इंटरव्यू में। यहाँ पे तो आसानी से बता दोगे, आप बोल रहे हो देखो एनी ऑफ, बहुत सारे बच्चे एनी ऑफ द अबव बताने लगे, यहाँ पे रिकमेंड बोला है, किसी एक को ही तो रिकमेंड बोलेगा, है ना, एज फॉर एज पॉसिबल, जब तक पॉसिबल हो। ऐसा थोड़ा ना है कि सबको रिकमेंड कर देगा कि सबको कहीं भी यूज़ कर सकते हो। अरे जो सजेस्ट करना, जैसे मान लो तीनों कनेक्शन बनने, इन तीनों में कोई एक चीज़ रिकमेंड की जाती होगी।
बता दूंगा, उस पर वीडियो बना दूंगा separate. C option absolutely, welded connection, strength maximum मिलती है ना इसमें, और प्लेट की कटिंग नहीं करनी होती है, किसी भी तरीके से प्लेट को हार्म नहीं पहुंचाते हम लोग, उसमें काटना नहीं पड़ता है प्लेट को हमें, ठीक है। वेल्डेड कनेक्शन इसका आंसर करेक्ट होगा एज फार एज पॉसिबल। लेकिन यहाँ पे आपको पता है कि स्टैटिक लोडिंग के केसेस में यूज किया जाता है, जहाँ पे लोड स्थिर हो, स्टैटिक हो, अदरवाइज वाइब्रेशन वगैरह आएगा तो यहाँ पे नहीं बनाते हैं वेल्डेड, क्योंकि वहाँ पे ब्रिटलनेस जनरेट हो जाती है। तो एज फार एज पॉसिबल लिखने का यही मतलब था, ठीक है। ये ऑप्शन इज एब्सोल्युटली करेक्ट। अगले प्रश्न पे चलते हैं, छठे प्रश्न पे, और आज आपको पहले ही बताया मैंने केवल 20 क्वेश्चन होने वाले हैं। और guys there are plus hundred live viewers, more than hundred live viewers और लाइक्स गाइज ये, ये सही बात नहीं है, केवल ऑलमोस्ट 60 लाइक्स हैं सेशन पे। सेशन पे लाइक आप लोग के आने चाहिए भर भर के। CBSE Adda, your teaching style is superb sir, this is my first live class, thank you so much, thank you so much sir. Diploma में पैंसठ परसेंट है तो सीपीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट मिलेगा या नहीं? बिल्कुल मिलेगा, डिप्लोमा के परसेंटेज से बिल्कुल मत घबराओ। पैंसठ परसेंट है, एग्जाम दो, मिले निकलेगा एग्जामिनेशन, रैंक आएगी आपकी अच्छी, मेरिट में आओगे, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। इस पे बना चुका हूँ वीडियो दुर्गेश, देख लेना उसको अलग से। फटाफट बताइए, which one of the following is not limit state of serviceability. आपको ट्रिक बताया है, ट्रिक याद करोगे तुरंत याद आ जाएगा। यहाँ पे देखो वाइब्रेशन दिखाई देता है, कोरोजन दिखाई देता है, फायर भी दिखाई देगा। जो चीजें हम देख पाते हैं बिल्कुल उसको सर्विसेबिलिटी के क्राइटेरिया में रखेंगे। Loss of stability, loss of stability, stability का लॉस हो रहा है, इसको आप विजुअलाइज नहीं कर पाओगे ना, देख नहीं पाओगे, ठीक है, बिल्कुल विजुअल नहीं दिखाई देगा इसका, ठीक है। बिल्कुल सी ऑप्शन, जिन बच्चों ने सी ऑप्शन बोला है बिल्कुल करेक्ट है। एक ट्रिक बताया था कि इस तरीके से आप आंसर टिक कर सकते हो अगर सर्विसेबिलिटी वगैरह इस तरीके से कोलैप्स या सर्विसेबिलिटी के बारे में पूछा जाए तो। बिल्कुल सी ऑप्शन जितने बच्चों ने बोला है बिल्कुल सही है आपका आंसर मेरे भाई। यहाँ पे सी ऑप्शन देने वाले के लिए एक बार जोरदार तालियां सभी लोगों ने, इनफैक्ट कुछ लोगों ने गलत दिया है इसका आंसर, मैं मोस्ट ऑफ द केसेस स्टूडेंट ने सी ऑप्शन दिया है। सातवें प्रश्न पे आते हैं। सातवां प्रश्न बड़ा ही सिंपल सा साधारण सा प्रश्न है, सभी लोग इसका जवाब सही दे पाएंगे। और जो लोग लास्ट में जुड़े हैं यार सेशंस पे, सेशन में जुड़े हुए हैं अभी फिलहाल में, सेशन को लाइक जरूर कर देंगे। शो कर रही हैं दीपा सिंह जी, बिल्कुल शो कर रही हैं। उसमें आपको जितनी भी क्लासेस चल रही हैं ना वो सब इंजीनियर की क्लासेस अभी मिल रही हैं। जो मैं क्लासेस लूँगा मंडे से भी नई क्लासेस, वो भी सब इंजीनियर में दिखेंगे आपको, ठीक है। अगर आपको नहीं दिख रही होंगी पर्टिकुलर तो आप मेरे को कॉन्टैक्ट करना, शो करने लगेंगी। Size of rivet hole, size of rivet hole is kept dash more than the size of rivet. Rivet hole जब हम लोग कंस्ट्रक्ट करते हैं तो उसका साइज कितने ज़्यादा, कितने टाइम्स ज़्यादा, मतलब कितना ज़्यादा होना चाहिए जनरली। आप लोगों को रिविट के होल का डायमीटर का डी नॉट का क्राइटेरिया भी पढ़ा होगा और उसमें पूरा का पूरा क्राइटेरिया बता दीजिएगा इस फटाफट जितने भी लोग हैं यहाँ पे। तौहीद वेलकम।
बिल्कुल करेक्ट है, 1.5 टू 2। आपको पता है ना कि यहाँ पे रिविट लिखा हुआ है, बोल्ट नहीं लिखा हुआ है, रिविट लिखा हुआ है। रिविट के लिए आपको 1.5 वाला क्राइटेरिया भी पता है। कॉन्टैक्ट डिटेल्स आप लोग मेल कर देना, जिनको भी कॉन्टैक्ट डिटेल्स नहीं पता है मेल कर देना, Rajat dot Singh at the rate Adda twenty four seven dot com, इस पर आप लोग मेल कर देना, बस वहाँ से मैं कॉन्टैक्ट कर लूँगा आपको, ठीक है। यहाँ पे आपका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है। टी एस स्टडी क्वेश्चन पूछा करो डायरेक्ट, जब निकल जाता है क्वेश्चन तो नहीं दिखता है तो दोबारा पूछ लिया करो। बिल्कुल सही बोल रहे हैं, मोर देन 25 के लिए 2 ऐड कर देते हैं, उससे कम के लिए 1.5, बिल्कुल करेक्ट है गाइज, 100%। आठवां प्रश्न देखिए और बताइए, which one of the following is not an advantage of bolted connection over the welded connection. Welded connection की तुलना अगर की जाए बोल्टेड कनेक्शन से तो लिखा which one of the following is not not an advantage of bolted. Bolted connection का एडवांटेज नहीं है, ठीक है, मतलब बोल्टेड कनेक्शन में ये चीज़ें नहीं देखने को मिलेंगी। अब चार ऑप्शन दिए हुए हैं, पढ़िए और बताइए सोच समझ के कौन सा आंसर होगा। पहला लिखा हुआ है making joint is noiseless, making joint is noiseless. दूसरा लिखा हुआ है connection can be made easily, connection आसानी से बन जाते हैं। Accommodates minor discrepancies in the dimension, मतलब डायमेंशन में थोड़े बहुत बदलाव हो जाते हैं इसको बनाने के बाद, और ये बदलाव किस में देखने को मिलेंगे, ऑब्वियस सी बात है वोल्टेज में, बोल्टेड कनेक्शन में देखने को मिलेंगे। Alteration in the connection can be made easily in the field. अब ऐसा आपको बताना है, ऐसा एडवांटेज, नॉट एडवांटेज लिखा हुआ है, बोल्टेड का एडवांटेज नहीं है, इसका मतलब ये चीज़ वेल्डेड में होती होगी, ये चीज़ वेल्डेड में होती होगी जो बोल्टेड में नहीं होती है। इस तरीके से आपको सोचना है। बहुत सारे लोगों को ए ऑप्शन लगेगा कि making joint noiseless, noiseless joint नहीं बनता है बोल्टेड में, तो क्या वेल्डेड में नॉइजलेस जॉइंट बन जाते हैं? उसमें नॉइज नहीं आती है थोड़ी भी, उसमें भी नॉइज आती है, तो ये एडवांटेज नहीं हुआ ना। दोनों के बारे में सोचना है, केवल एक के बारे में नहीं सोचना है कि सर बोल्टेड में तो नॉइज होती है, यहाँ पे नॉइजलेस लिखा हुआ है, इसका मतलब यही हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा। आप देखो डी ऑप्शन को जरा पढ़िए, alteration in the connection can be made easily in the field, मतलब कनेक्शन में जो अल्ट्रेशन करना होगा, मान लो कि लेंथ कनेक्शन की एक्स किया है आपने, टू एक्स करना होगा, टू एक्स कर सकते हो, थ्री एक्स कर सकते हो वेल्डेड में, बोल्टेड में नहीं कर सकते हो आप। बोल्टेड एक बोल्ट लगा दिया, अब ऐसा थोड़ा ना है कि उसे एक बोल्ट की लेंथ को बढ़ा दोगे, बोल्ट के डायमीटर को बढ़ा दोगे, बोल्ट के लिए होल बनाओगे पहले, राइट। तो यहाँ पे बोल्ट जो है अवेलेबल उसी को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। थोड़ा सा इस तरीके से सोचोगे ना तब इसका आंसर पता चलता। मानता हूँ कि यहाँ पे क्वेश्चन काफ़ी लोगों ने गलत किया होगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको क्वेश्चन किस तरीके से सोचना है वो मैंने बता दिया यहाँ पे, ठीक है।
नौवां क्वेश्चन देखिए, नाइन्थ क्वेश्चन, और नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर बताइए। सोच समझ के जल्दीबाजी मत करना, है ना, जल्दीबाजी करोगे गलत हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, T is the thickness of the thinner member, thinner member की थिकनेस यदि टी है, अब ऐसे थोड़ी ना पता चलता है किस डिपार्टमेंट में, तुम एग्जाम निकालो सब डिपार्टमेंट में चले जाओगे, सभी डिपार्टमेंट में चले जाओ, तुम एग्जाम निकालो बस, ठीक है। टी एस स्टडीज एग्जाम निकालो, सभी सभी डिपार्टमेंट में चले जाओगे। क्वेश्चन क्वेश्चन तो यार देखो एक्सप्लेन कर ही रहा हूँ मैं, हिंदी में ही बोल रहा हूँ। T is the thickness of the thinner plate, जो पतली वाली प्लेट है उसकी थिकनेस यदि टी है तो पूछा है, and P is the pitch, अगर पिच डिस्टेंस उसकी पी है in bolted connection of a compression member, pitch shall not be more than, pitch कितने से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे कंप्रेशन मेंबर लिख दिया है, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ पिच बोल रहा है, जल्दी से बता दीजिए। और मुझे पता था कि बहुत सारे लोग यहाँ पे ना सिक्सटीन टी सिक्सटीन टी करने लगे, एच टी ने देखो सिक्सटीन टी वाला विच एवर इज मोर, भाई सिक्सटीन टी कब होता है? टेंशन के केस में, टेंशन के केस में लेते हैं, और दोनों में दोनों में लेस लेंगे कि मोर लेंगे? दोनों में लेस लेंगे, विच एवर इज लेस होता है मेरे भाई। अब यार नितिन इसी तरीके से एक्सप्लेन करता हूँ यहाँ पे जिस तरीके से कर रहा हूँ, ठीक है, एक्सप्लेन इन हिंदी। अब इससे हिंदी ज़्यादा नहीं है, इतनी समझनी पड़ेगी आपको, इतनी भी नहीं समझ में आती इंग्लिश, जो बेसिक इंग्लिश है इतनी, भाई समझो सीखो। यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा ट्वेल्व। याद कैसे करना है आपको बताया था, कंप्रेशन, कंप्रेशन में आपको पता है ना कि बकलिंग के चांसेस ज़्यादा होंगे, कंप्रेशन में बकलिंग के चांसेस ज़्यादा होंगे, तो बोल्ट को पास पास में लगाओगे, दो प्लेटों को जोड़ा है आपने, उसमें बकल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं कंप्रेशन में, कंप्रेशन में ही तो बकलिंग होती है, तो इसमें बोल्ट को पास पास में लगा देंगे। लेकिन टेंशन में बकलिंग के चांसेस नहीं होते हैं, टेंशन में बकलिंग के चांसेस कम हो जाते हैं, इसलिए वहाँ पे बोल्ट को दूर दूर लगा देते हैं। और ऐसे भी याद कर सकते हो, टेंशन का मतलब खींचना, खींचोगे तो दूरी बढ़ जाएगी, ऐसे याद करने के लिए बता रहा हूँ एक ट्रिक। सिक्सटीन टी वहाँ पे टेंशन में टिक कर देना, कंप्रेशन में दबाओगे कंप्रेस करोगे दूरी घट जाएगी, ट्वेल्व टी याद कर लेना इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से याद करोगे आपका आंसर कभी गलत नहीं होगा। और कभी भी पूछा जाए मैक्सिमम, मैक्सिमम वैल्यू पूछा जाए ना, यहाँ पे किसी भी, चाहे आरसीसी पढ़ लो चाहे कोई सा भी सब्जेक्ट पढ़ लो, आरसीसी में भी पूछा जाता है मैक्सिमम स्पेसिंग, मिनिमम स्पेसिंग। जब भी मैक्सिमम पूछा जाए, है ना, कि कितने से ज़्यादा नहीं हो सकता, यहाँ पे लिखा है ना P the pit pitch in the bolt shall not be more than, कितने से ज़्यादा नहीं, मतलब मैक्सिमम वैल्यू पूछ रहा है। मैक्सिमम पूछा जाए तो यहाँ पे इन दोनों में से मिनिमम वैल्यू ली जाती है, मतलब इससे ज़्यादा भी नहीं हो सकता, इससे भी ज़्यादा नहीं, मतलब दोनों में जो कम है उससे ज़्यादा नहीं होने देंगे, दोनों को सेटिस्फाई करेगा, इससे भी ज़्यादा नहीं है वो, इससे भी ज़्यादा नहीं है, दोनों में से जो मिनिमम होगा उसको ले लेंगे, ठीक है। तो याद रखना यहाँ पे जब मैक्सिमम पूछा जाए तो यहाँ पे मिनिमम लिया जाता है, जब मिनिमम पूछा जाए तो मैक्सिमम लिया जाता है। इस तरीके से आप ट्रिक याद रखना, आपका गलत नहीं होगा कभी क्वेश्चन, ठीक है। सी ऑप्शन इज करेक्ट. अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं दसवें प्रश्न पे। सर आरआरबी जेई की वेटिंग लिस्ट क्लियर नहीं हुआ।
ओके यार, हिम्मत नहीं हारना है, ऐसे रोने वाली स्माइली तो मत ही भेजो कम से कम। इतना सब कुछ अचीव कर चुके हो तो एटलीस्ट थोड़ी सी मेहनत और करो, है ना। वहाँ तक पहुँचे हो तो आपको और थोड़ा सा ना अपने आप को बूस्टअप करना होगा। जो भी थोड़ी बहुत जो कसर है ना उसको पूरी करके अब फाड़ देना है। मतलब ऐसा नहीं कि मतलब कट ऑफ निकलेगा वेटिंग लिस्ट में आऊँगा, वेटिंग वेटिंग कुछ नहीं होता। मुझे टॉप करना है सर, मेरा मेरिट में ऊपर नाम होना चाहिए, टॉप लिस्ट में नाम होना चाहिए, फर्स्ट पेज पे नाम आना चाहिए। फास्ट रिवीजन के लिए केवल फॉर्मूले पढ़िए हरमनदीप, केवल फॉर्मूले, केवल फॉर्मूले रिवाइज कीजिए, केवल ओनली फॉर्मूला, मैं बार बार बोल रहा हूँ ओनली फॉर्मूला। यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, in a compression member of a truss consisting of double angle tacking bolt should be provided at a distance not more than. देखो यहाँ पे क्या चीज लिखा हुआ है, कंप्रेशन मेंबर सबसे पहले लिखा हुआ है, जल्दीबाजी में आंसर कभी नहीं करना है। कंप्रेशन मेंबर लिखा हुआ है और टैक बोल्टिंग के लिए बोल रहा है, tack bolt should not be provided distance more than, कितने से ज़्यादा स्पेसिंग नहीं होनी चाहिए। यहाँ भी वही तरीका बताया था जो अभी पीछे वाले केसेस में बताया था। फटाफट आंसर कीजिएगा इस, बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर दिया है। 600 होगा सर कंप्रेशन के लिए, बिल्कुल करेक्ट। कंप्रेशन के लिए कितना होगा 600, और टेंशन के लिए, टेंशन होता तो टेंशन के लिए 1000, ठीक है। ये मैक्सिमम स्पेसिंग है। कंप्रेशन में चांसेस ऑफ बकलिंग ज़्यादा होगा इसलिए स्पेसिंग कम कर दिया जाता है। ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, जिन बच्चों ने ये बोला है बिल्कुल करेक्ट है। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 11, फटाफट आंसर करेंगे गाइस सभी लोग, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। मिनिमम एज डिस्टेंस, साधारण सा प्रश्न है। Minimum edge distance specified by the code should be should be maintained to avoid. Minimum edge distance जो किनारा दूरी होती है, एज डिस्टेंस या एंड डिस्टेंस, उसको एक मिनिमम वैल्यू उसकी निर्धारित की गई है, क्यों कोड के द्वारा इसकी मिनिमम दूरी क्यों निर्धारित की गई है? बोल्ट को यहाँ जैसे मान लो पंच कर रहे हो इस तरीके से, ठीक है, तो इसकी एज डिस्टेंस इधर वाली दूरी होती है ये वाली, और एंड डिस्टेंस ये वाली दूरी होती है। तो एज और एंड डिस्टेंस मिनिमम दूरी क्यों प्रिस्क्राइब की जाती है, कम से कम इतनी दूरी छोड़नी होगी, क्यों होती है? इसलिए क्योंकि जब यहाँ पे बोल्ट होल जब पंच करोगे ना तो यहाँ से टीयरिंग फेलियर हो जाता है, पूरी प्लेट फट जाती है। अगर बहुत किनारे बोल्ट होल बना दिए तो क्या होगा, यहाँ से कट हो जाएगा, ये प्लेट पूरी यहाँ से कट होके बाहर तक निकल जाएगा बोल्ट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा आंसर जल्दी से बता दीजिए फटाफट। इलेवेंथ क्वेश्चन का आंसर सभी लोगों को बताना है। पहला लिखा हुआ rupture of the plate, B लिखा हुआ शेयरिंग, सी लिखा है क्रशिंग ऑफ द प्लेट, और डी लिखा हुआ है both B and C. Minimum edge distance specified by the code should be maintained to avoid rupture of the plate, shearing of the plate, crushing of the plate, both B and C. Which one is correct? अब देखो यहाँ पे तो जो ऑप्शन दिए हुए हैं, हालांकि इसका आंसर होना चाहिए टीयरिंग फेलियर।
टीयरिंग इसका एग्जैक्ट आंसर होगा। यहाँ पे जो ऑप्शन दिए हुए हैं ना, ऑप्शंस के हिसाब से अगर सोचा जाए तो प्लेट का जो फेलियर होगा, वहाँ पे प्लेट का फेलियर होगा, वो कैसा फेलियर होगा, वहाँ से जो प्लेट जो टूटेगी वहाँ से, वो कैसे फेलियर होगा? ऑब्वियस सी बात है कि बोल्ट के प्लेन, बोल्ट का जो प्लेन होगा उसी प्लेन की वजह से फेल होगा। या तो ये पूरा का पूरा ये बहुत किनारे पे लगा दिए तो यहाँ पे ये क्रशिंग हो जाएगी, इसकी प्लेट के पीछे वाले पोर्शन की क्रशिंग हो जाएगी, या फिर शेयर में फेलियर होगा। बिल्कुल डी ऑप्शन जो लोग बोल रहे हैं बिल्कुल करेक्ट है इन ऑप्शंस के हिसाब से। हालांकि लेकिन यहाँ पे टीयरिंग फेलियर अगर ऑप्शन में होता तो बेस्ट सुटेबल आंसर इसका टीयरिंग ही होता है, याद रखिएगा, ठीक है, टीयरिंग ही आंसर करेक्ट होता है इसका। अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर करेंगे सभी लोग। और guys there are only 86 likes और लाइव व्यूअर्स बहुत हैं, तो फटाफट सेशन को लाइक कर दो यार। जितने भी लोगों ने अभी सेशन को लाइक नहीं किया है फटाफट हंड्रेड का लाइक्स का कोटा जल्दी से पूरा कर दो। आज आपको पहले ही बोला था मैंने कि आज ओनली केवल ट्वेंटी क्वेश्चंस कराऊंगा और फास्ट रहेगा सेशन, क्योंकि आपको पता है मुझे भी निकलना है, इंपॉर्टेंट काम है, ठीक है। यहाँ पे फटाफट आंसर कीजिए। The code does not suggest reduction factor for the shear capacity in the in case of. Code हमारा शियर कैपेसिटी के लिए रिडक्शन फैक्टर सजेस्ट नहीं करता है किस केस में? The code does not suggest reduction factor for shear capacity in case of. पहला लिखा है if the joint is too long, अगर जॉइंट बहुत लंबा हो। Number of bolts exceed the specific number, number of bolts अगर एक स्पेसिफिक नंबर स्पेसिफाइड कोई नंबर है उससे ज़्यादा हो जाए। The grip length is large, या the packing plate thickness exceeds six M M. जल्दी से बता दीजिए which one is correct. Question number twelve आपके सामने है। बी ऑप्शन बोल रहे हैं, बी ऑप्शन बिल्कुल। देखो जॉइंट लिखा हुआ है does not suggest, does not suggest. क्या नंबर ऑफ बोल्ट का कोई क्राइटेरिया सुना है क्या कि पंद्रह बोल्ट से ज़्यादा हो जाए तो हम लोग रिडक्शन फैक्टर लेंगे या नहीं लेंगे शेयर में, ऐसा कुछ सुना है क्या नंबर ऑफ बोल्ट का? नहीं, लेकिन लेंथ का सुना होगा, है ना, लेंथ का सुना होगा, ग्रिप लेंथ का सुना होगा। दो प्लेटों को जोड़ते हैं तो उसमें जो ग्रिप लेंथ होती है वो फाइव एल जी वाला क्राइटेरिया भी पढ़ा होगा आपने। ये भी आपने पढ़ा होगा कि जॉइंट इज टू लॉन्ग, अगर बहुत लेंथ आपने length of joint length of connection बहुत ज़्यादा कर दिया, स्पेसिफाइड वैल्यू भी लिखवाया मैंने, तो यहाँ पे आपको उस केस में भी फोर्स जो है लास्ट बोल्ट पे ट्रांसफ़र नहीं हो पाता है, तो वहाँ पे भी। लेकिन ये वाला केस नहीं सुना होगा। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, बी ऑप्शन। जिन बच्चों ने बी ऑप्शन सोच समझ के अपनी बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करके आंसर दिया ना, बहुत अच्छा गाइज, सही जा रहे हो आप लोग और सही डायरेक्शन में जा रहे हो, सोच रहे हो सही डायरेक्शन में। जो लोग ये सोच पा रहे हैं इस तरीके से, बहुत अच्छा लग रहा है। चलिए बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। तेरहवें प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने, फटाफट बताइए क्या होगा answer. H S F G bolt transfer the load mainly due to, H S F G bolt का question, H S F G high strength friction grip bolt, H S F G bolt बोलते हैं, transfer load mainly due to. अब नाम में ही छुपा हुआ है, हालांकि बोलना नहीं चाहिए था मुझे नाम, लेकिन यहाँ पे नाम में ही छुपा हुआ है, फटाफट बता दीजिए क्या होगा इसका आंसर। एवरीवन।
बिल्कुल correct, absolutely correct guys, friction answer बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पे, जिन बच्चों ने यहाँ पे ए ऑप्शन दिया है फ्रिक्शन एब्सोल्युटली। अगला, praying force, praying force should be considered in designing. चौदहवें प्रश्न का आंसर कीजिए सभी लोग। प्रेइंग फोर्स को कहाँ पे कंसिडर किया जाता है, किस बोल्ट को डिजाइन करने के लिए, करने के समय पे प्रेइंग फोर्स को डिजाइन मतलब कंसिडर करते हैं। पहला लिखा हुआ है black bolt, turn bolt, all bearing bolts या फिर H S F G bolt. किस बोल्ट में प्रेइंग प्रेइंग फोर्स होता क्या है सबसे पहले ये समझा देते हैं। जैसे मान लो कि आपके पास कोई सेक्शन है, उसमें आपने क्या किया, यहाँ पे कोई टी सेक्शन को ज्वाइंट किया। टी सेक्शन जो ज्वाइंट किया आपने बोल्ट की मदद से, इस टी सेक्शन की फ्लेंज की जो विड्थ है वो बहुत कम है, और जब नीचे से इस तरीके से कोई फोर्स आ रहा है तो इस बोल्ट पे जो एक्सियल टेंशन लग रहा है, टेंसाइल फोर्स लग रहा है, जब ये प्लेट क्या हो रही है, बेंड हो रही है इस तरीके से, तो यहाँ पे जो फोर्स जनरेट होता है ना, that is known as praying force. इसको हम लोग प्रेइंग फोर्स बोलते हैं, जो बोल्ट पे यहाँ पे लग रहा है टेंसाइल फोर्स, ठीक है। इसको कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, फ्रिक्शन। इस पे बोल्ट पे कौन सा लग रहा होगा फोर्स, फ्रिक्शन फोर्स लग रहा होगा साइड से, इसके सरफेस से, तो ये फ्रिक्शन की वजह से ही होगा। ऑब्वियस सी बात है कि जिन्होंने एच एस एफ जी बोला है, ऑब्वियस सी बात है वो आंसर आपका करेक्ट है। टेंसाइल फोर्स आता है यहाँ पे, ये भी पूछा जाता है आपसे क्वेश्चन, है ना, टेंशन आता है यहाँ पे आपका H S F G bolt, D option बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा उस हिसाब से, जिस हिसाब से क्वेश्चन में जो पूछा गया है, ठीक है। D option is absolutely correct and thank you so much everyone for liking this session. Hundred likes हो चुके हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का जिन लोगों ने सेशन को लाइक किया है, ठीक है। अंडर फटीग स्ट्रेस, फटाफट बताइए question number 15, under fatigue stresses which one of the following joint fails earlier, कौन सा जॉइंट पहले फेल हो जाता है ये पूछा गया है यहाँ पे। अंडर फटीग स्ट्रेसेस, फटीग जानते ही होंगे। Under fatigue stresses which one of the following joints fail earlier, कौन सी जॉइंट पहले फेल हो जाएगी ये पूछा है इस प्रश्न में। बड़ा ही सिंपल सा साधारण सा अगेन आपके सामने क्वेश्चन है, पढ़िए और बताइए क्वेश्चन नंबर 15 का क्या रहेगा यहाँ पे आंसर, पंद्रहवें प्रश्न का। मतलब समझ रहे हो ना कि बार बार स्ट्रेस को हम लोग ला रहे हैं और हटा रहे हैं, मतलब एक स्ट्रेस बार बार जनरेट हो रही है, रीजनरेट हो रही है, फिर रिमूव हो रही है। जैसे ब्रिज वगैरह पे देखते हो गाड़ियाँ जाती हैं तो क्या होता है, उसमें डिफ्लेक्शन आता है, फिर गाड़ियाँ हट जाती हैं तो उसमें फिर से वापस ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाता है। तो फटीग क्या है, बार बार रिवर्सल ऑफ स्ट्रेसेस बार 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 आ रही हैं, तो ऐसे केसेस में कौन सा फेलियर, कौन सा जॉइंट पहले फेल होगा। वेल्डेड, ऑब्वियस सी बात है वेल्डेड फटीग को नहीं झेल पाएगा क्योंकि ब्रिटल सरफेस होती है इसकी, और वेल्डिंग को आप तोड़ सकते हो ना, ऐसे ऐसे मोड़ोगे तो बार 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 वो टूट जाएगा। तो 100% डी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, जिन बच्चों ने डी बताया है बिल्कुल करेक्ट है भाई आपका answer, D option is absolutely correct. पंद्रहवें का डी इज एब्सोल्युटली करेक्ट. सोलहवां प्रश्न आपके सामने है, फटाफट बताइए। क्वेश्चन नंबर 16।
हाँ, साइनोसाइडल लोडिंग जो बोल रहे हैं बिल्कुल correct. If plate with a small hole is kept over another plate and the entire hole is filled with the weld material, the weld joint is known as. बोला जा रहा है कि एक प्लेट दूसरी प्लेट के ऊपर रखी हुई है और उसमें एक होल बना दे रहे हैं इस तरीके से, और उसके बाद उस होल को हम लोग क्या कर रहे हैं, वेल्डेड मटेरियल से इसको फिल कर दे रहे हैं। यहाँ पे हम लोग वेल्डिंग कर दे रहे हैं। इस टाइप के जॉइंट को हम क्या बोलते हैं, आपने सुना होगा, पढ़ा भी होगा और इसके मिनिमम डायमीटर का क्राइटेरिया भी देखा होगा। कितने लोग बता सकते हैं इसको कौन सा जॉइंट बोलते हैं, वो तो पूछा ही गया है फटाफट। और आपको बताना है यहाँ पे आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 16 का। यहाँ पे लिखा हुआ फिल्ड विद मटेरियल, इसको फिल्ड कर दिया जा रहा है, ठीक है। स्लॉट बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, स्लॉट या नहीं, स्लॉट नहीं, प्लग वेल्डिंग हो जाएगा यहाँ पे, प्लग वेल्ड हो जाएगा। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखो लिखा हुआ है filled, filled with weld material, this is plug welding, this is plug welding, filled with weld material, the welded joint is known as plug, plug welding बोला जाता है इसको। ये प्लग की तरह काम करता है ना, ठीक है। C option is absolutely correct, बिल्कुल सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा सोलहवें का। हाँ, थ्री डी और ट्वेंटी फाइव एम वाला क्राइटेरिया, थ्री डी क्या टी होता है, थिकनेस होती है। द मिनिमम लेंथ, अगला, the minimum length of the butt weld shall dash times the size of the weld. Minimum length of the butt weld, butt weld के केसेस में मिनिमम लेंथ कितनी होगी, आसान क्वेश्चन दिया गया। कितने times of size of weld, size of weld के कितने टाइम्स, जल्दी से बताइए सत्रहवें का answer. Minimum length of butt weld, four S correct है, बिल्कुल 4 टाइम्स, ये ऑप्शन is correct. Again देखो जो चीज़ें तो आपको प्रोविजन पूछे जा रहे हैं वो तो सीधे सीधे आंसर आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अठारहवें पे आते हैं फटाफट, जल्दी से आइए, जल्दी से देखिए और आंसर कीजिए। और 5 भी हो गया है ना। The intermittent butt weld is used, the space between the two weld should not be more than dash times the thickness of the thinner member connected. Intermittent weld के लिए है, इंटरमिटेंट वेल्ड भी पढ़ाया, उसमें स्पेसिंग भी लिखाया, जल्दी से बता दीजिए। Intermittent butt weld is used, the space between two weld should not be more than. अब जैसे कोई एक सेक्शन है, मान लो कि I section है, उसका फ्लेंज है, ये I section का फ्लेंज है, और इसको हम लोग जोड़ रहे हैं किसी प्लेट से, मान लो किसी दूसरी प्लेट से जोड़ रहे हैं, तो इसमें बीच बीच में हम लोग वेल्डिंग किए हुए हैं, यहाँ पे मेंबर जुड़े हुए हैं, इसमें बीच बीच में हम लोग वेल्डिंग किए हैं।
या दो मेंबर जोड़ रहे हैं तो वहाँ पे बीच बीच में कुछ कुछ गैप पे वेल्डिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो स्पेसिंग है ना, इनके बीच की स्पेस, उस स्पेस के बारे में बोल रहा है कि कितने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जल्दी से बता दीजिए क्या होगा इसका आंसर करेक्ट। बी ऑप्शन को लॉक कर दिया जाए क्या अठारहवें का? 16 times the thickness of the thinner, बिल्कुल करेक्ट है भाई मेरे यहाँ पे 16, 16 B option is absolutely correct guys, B option is absolutely correct, ठीक है, 100%। बहुत सारे बच्चों ने सही जवाब दिया है, महिमा, पूजा, रंजीत, अभिषेक, केश, बिल्कुल करेक्ट है आप लोग का आंसर। अगला 19वां प्रश्न आपके सामने है, 19वें प्रश्न का जवाब देंगे सभी लोग। फॉर कनेक्टिंग 10 टू 20 mm, 10 से 20 mm की प्लेट के लिए minimum size of the weld, size of weld S minimum का क्राइटेरिया लिखवाया है मैंने यहाँ पे, 10 से 20 के लिए पूछा गया है, 10 टू 20 mm के लिए आपको बताना है, 10, 0 से 10 के लिए भी आप बता सकते हो, है ना। जल्दी से बता दीजिए यहाँ पे S minimum criteria, S minimum कितना लेते हैं? पाँच एम एम, छः एम एम, आठ एम एम, दस M M, eight M M single run, ten M M double run, कितने से, कौन सा क्राइटेरिया आ जाता है जल्दी से बता दो। किस साइज का क्राइटेरिया में हम लोग आठ एम एम पे पहुंच जाते हैं? साइज रेंज बता दो फटाफट। यहाँ तो बिल्कुल करेक्ट बता रहे हो आंसर आप लोग, बिल्कुल सही है, A option is absolutely correct, पाँच एम एम। आप लोग आठ एम एम वाला क्राइटेरिया बता दो जरा, कितने से कितने साइज रेंज बताइए, रेंज ग्रेटर देन बत्तीस, बत्तीस से कहाँ तक, पचास तक, बिल्कुल बत्तीस से पचास बोलना पड़ेगा मेरे भाई, इस तरीके से बोलो, ठीक है, बिल्कुल सही है आपका आंसर, यहाँ पे ये आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रिंजॉय चक्रवर्ती पूछ रहे हैं कि how can I get the maximum marks in GS paper in SSC examination sir, please reply. By learning, by reading, time दो, जिसको समय दोगे वो तुम्हें भी समय देगा और नंबर भी देगा। समय दो जल्दी। जीएस के लिए अगर आप टाइम नहीं निकाल रहे हो तो आपके मार्क्स नहीं आएंगे, टाइम निकालोगे मार्क्स आने लगेंगे डेफिनेटली। मुकेश राणा जी ने पूरे का पूरा क्राइटेरिया ही लिख दिया, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। बीसवां प्रश्न फटाफट आंसर कीजिए, क्या रहेगा इसका आंसर। बीसवें प्रश्न को देखिए और बताइए। सर आप कभी इंजीनियरिंग ग्राफिक्स की, इंजीनियरिंग ग्राफिक्स या इंजीनियरिंग डिजाइन, इंजीनियरिंग ड्राइंग की। If a fillet weld is to the square edge, the size of weld shall be at least, square edge लिख दिया। देखो राउंडेड एज और स्क्वायर एज दो टाइप से यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्क्वायर एज मतलब किनारे बिल्कुल शार्प हो, किस तरीके से हो, इस तरीके से किनारे हो, ये शार्प एज वाला किनारा हो इस तरीके का। ये देखो ये स्क्वायर एज कहलाता है इसको, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्क्वायर एज बोलते हैं। ये एज कैसा है, ये किनारा कैसा है, बिल्कुल स्क्वायर एज है। और इस राउंडेड एज कैसा होता है, राउंडेड एज जैसे आपने आई ये एंगल सेक्शन में देखा होगा इस तरीके से।
है ना, इस तरीके का सेक्शन देखा होगा आपने। This is known as rounded edge. यहाँ पे जो ये एज है इसका कैसा है, राउंडेड एज है। This is known as rounded edge. तो यहाँ पे स्क्वायर एज के लिए पूछा है, स्क्वायर एज के लिए क्या क्राइटेरिया होता है, weld shall be at weld shall be least कितने less than, less than the edge thickness, T minus कितना लेते हैं, टी माइनस वन पॉइंट फाइव लेते हैं, आपको पता है टी माइनस वन पॉइंट फाइव बिल्कुल करेक्ट है, टी माइनस वन पॉइंट फाइव। यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और अगर राउंडेड एज होता तो three by four times of nominal thickness, बिल्कुल। तो यहाँ पे आपका answer A option is absolutely correct. Guys यहाँ पे हमने 20 क्वेश्चन करें आज, 20 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए एक बार फटाफट बताइए गाइज, जेन्युइन तरीके से कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए। और मैं अगेन बोल रहा हूँ कि आज मैंने सेशन में 20 क्वेश्चन ही रखे थे, आपको स्टार्टिंग में इन्फॉर्म किया था, क्यों रखा था इसका रीज़न भी बताया था, कुछ अर्जेंट काम है। लेकिन आज 20 क्वेश्चन करके कितने मजे आए आपको ये जरूर बताना। और रेगुलर इवेंट की जो होते हैं हमारे, उसमें ऐसा बिल्कुल नहीं फील हुआ होगा कि क्वेश्चंस कम है या फिर मज़ा नहीं आया, आपको उसी एनर्जी के साथ आज भी क्वेश्चंस कराया हूँ। आज का सेशन आपको कैसा लगा जरूर बताइए और कितने क्वेश्चंस आपने इफेक्टिवली अटेम्प्ट किए ये भी बताइएगा। और जितने भी नए स्टूडेंट हैं उन सभी को बता दूं, मेरी नई क्लासेस न्यू बैचेस में स्टार्ट हो रही है मंडे से, तो ज्वाइन कर लेना जिसको भी ज्वाइन करना है। SSC JE का ये जो सिविल का जो बैच है ना, ये 8 अगस्त से स्टार्ट हो रहा है, ये पर्टिकुलर बैच ज्वाइन कर लेना जिनके पास नहीं होगा। और महापैक का भी ऑप्शन बता दूंगा, लेकिन जिनको सिविल वाला बैच ज्वाइन करना होगा इसमें SSC JE का प्रॉपर SSC JE के लिए टेक्निकल नॉन टेक्निकल कंप्लीट, इसको ज्वाइन कर लेना Adda247 के एप्लीकेशन पे जाके। एप्लीकेशन पे जाके कैसे ज्वाइन करना है, GATE and engineering exam select करिए उसमें, है ना। जैसे ही गेट एंड इंजीनियरिंग में सेलेक्ट करेंगे उसमें आपको सिविल इंजीनियरिंग दिखाई देगा, सिविल अपनी ब्रांच सेलेक्ट कीजिए और सिविल सेलेक्ट करने के बाद SSC JE सर्च करेंगे तो SSC JE का ये बैच दिखाई देगा। यहाँ पे सिलेक्शन 2.0 और नीचे आपको डेट दिखाई देगी, ठीक है, ये वाला बैनर दिखाई देगा, इसी को ज्वाइन करना है। और डिस्काउंट के लिए आप लोग कूपन कोड ये यूज़ कर सकते हो वाई टू नाइन थ्री। बहुत सारे बच्चे आज तो सेशन में जो आए हैं उनमें से बहुत सारे बच्चों ने अच्छा अटेम्प्ट किया है, अट्ठारह अट्ठारह क्वेश्चन भी सही किए हैं, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। चलिए वेरी गुड गाइज, बहुत अच्छा लगा, थैंक यू सो मच आप सभी का शुक्रिया। और जो भी बच्चे जिनको भी पैकेज, कोई सा भी पैकेज ज्वाइन करना है, सिविल इंजीनियरिंग पढ़ना है, जुड़ना है सिविल इंजीनियरिंग में और मुझसे सारे सब्जेक्ट सीखने हैं, तो डेफिनेटली आप ज्वाइन कर सकते हैं Y two nine three coupon code का यूज़ करके। इसमें टेक्निकल की क्लासेस प्लस नॉन टेक्निकल वाला पोर्शन भी मिल जाएगा, इसमें लगभग छब्बीस सौ के आसपास मिलेगा टेक प्लस नॉन टेक ये पूरा। और जिसको महापैक ज्वाइन करना होगा, हर ब्रांच के लिए है, जिसको महापैक ज्वाइन करना होगा गाइज उनके लिए ऑप्शन है सिविल इंजीनियरिंग का महापैक। इसमें आपको हर जेई की क्लासेस, एई की क्लासेस, टेक्निकल की नॉन टेक्निकल की, ये पूरी की पूरी क्लासेस इसमें रिकॉर्डेड मिल जाती हैं, लाइव भी मिलेंगी। जो बैचेस पीछे दिखाया मैंने वो सभी बैचेस की लाइव क्लासेस भी इसमें आपको मिल जाएंगी गाइज, है ना। जो भी पीछे बैचेस दिखाए थे सारे बैचेस का एक्सेस मिल जाता है। और ये आपको सिक्स मंथ वैलिडिटी और ट्वेल्व मंथ वैलिडिटी में अवेलेबल है। डिस्काउंट कूपन कोड यहाँ भी सेम है, जो भी ज्वाइन करेगा, जो भी स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहता है वो इस कूपन कोड को अप्लाई करके ही ज्वाइन करेगा। कल किस सब्जेक्ट के क्वेश्चंस? कल सैटरडे है, कल मैराथन सेशन रखा जा रहा है आप सभी के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट मैराथन सेशन होगा। दिन में ही क्लास होगी प्रॉबेबली, और मेरी जो क्लास होगी वो तीन बजे से होगी, ठीक है। कल दिन में तीन बजे आप लोगों को मिलूंगा। और ये संडे वाला सेशन जो है इसमें जो भी लोग पार्टिसिपेट करना चाहते होंगे, एक आप सभी के साथ पर्सनल जूम मीटिंग मैंने रखी है, ठीक है। पर्सनल जूम मीटिंग में ये बीस मिनट की एक बातचीत होगी हमारे बीच में, जिसका मोटो मेन है, देखिए, how to charge या recharge your mind and brain. इसका मोटो ये रखा है हमने कि कैसे हम अपने को एफिशिएंट पढ़ाई के लिए प्रेरित करें और किस तरीके से पढ़ पाएँ, ठीक है। सब कुछ दीपा सिंह जी, सब कुछ अवेलेबल है, सब कुछ है। जितने भी सब्जेक्ट उसमें आपको दिख रहे होंगे ना, वो सारे सब्जेक्ट सब इंजीनियर के लिए भी एप्लीकेबल हैं, ठीक है। तो उसमें अलग से लिखा हुआ नहीं जाता है कि एसएससी जेई या सब इंजीनियर। सब्जेक्ट आप अपने टेक्निकल के देखिए और उनको अटेंड कीजिए, वो सारे के सारे सब्जेक्ट हैं। बिल्कुल ले सकते हो, बिल्कुल किसी भी, अरे यार इंजीनियरिंग एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तुम लोग को इतना समझना चाहिए कि टेक्निकल के सब्जेक्ट तेरह सब्जेक्ट हैं, उन तेरह सब्जेक्ट को आपने देखना है, रिकॉर्डेड में मिल रहा है, लाइव में मिल रहा है, उन सब्जेक्ट को आपको देखिए, पूरा का पूरा अप टू मार्क है सारे के सारे सब्जेक्ट। जो सब्जेक्ट जिसमें आपको लग रहा है, महापैक वालों के लिए कह रहा हूँ, बाकी जो पर्टिकुलर बैच लोग हो तो उसमें तो आपको वो क्लासेस मिलती है, महापैक में आपको सब कुछ मिल जाता है। इसलिए बोल रहा हूँ कि सेलेक्टिव होकर उन सभी सब्जेक्ट को देख लो। नॉन टेक्निकल के सब्जेक्ट हिंदी, इंग्लिश सब कुछ अवेलेबल है, जो मन करे वो देख लो। तो जिनको भी ज्वाइन करना होगा मिनिमम प्राइस में गाइस, सभी को बता रहा हूँ कि this is the discount code, इसको जैसे ही अप्लाई करोगे पेमेंट के पहले आपको ऑटोमेटिकली वहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। Okay, thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का सेशन में जुड़ने के लिए, आज पार्टिसिपेट करने के लिए सेशन में। मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट सेशन में। कल कल जो मैराथन सेशन रखा गया है उसमें जुड़िएगा, और बाकी जिनको पेड क्लासेस लेनी है, पेड क्लासेस में तो मिलेंगे, मंडे से यहाँ पे क्लास स्टार्ट करेंगे, बारह बजे से आप लोगों के साथ मिलूंगा। दो दो सब्जेक्ट स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। जूम आप जो भी बच्चे मेल करेंगे ना, यहाँ पे मुझे मेल करना है बस आपको इस सेशन में पार्टिसिपेट करने के लिए, जो मेरी मेल आईडी बना बताया था मैंने, Rajat dot Singh at the rate Adda two four seven dot com, इस पर आपको मेल करना है गाइज। मेल करो, आपको मैं लिंक भेजूंगा, जो बच्चे सेलेक्ट होंगे उसमें, और उनके साथ पर्सनल जूम मीटिंग संडे को रखी जाएगी, ठीक है। चलिए okay guys, thank you so much, thank you everyone. Mix up रहेगा आरजू, मिक्सअप रहेगा, कल वाले सेशन में क्वेश्चंस मिक्सअप रहेंगे, ठीक है। एंड करते हैं आज का सेशन, मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट सेशन में। Bye bye, take care.